हम बात कर रहे हैं Remedium Lifecare लिमिटेड की। आज के दिन की बात करें तो स्टॉक में एक परसेंट के ऊपर की गिरावट के साथ क्लोजिंग देखने के लिए मिली है। देख सकते हैं थर्ड टाइम स्टॉक ने ऑलमोस्ट पहले दो दफ़ा जहां से रिजेक्शन फेस किया था दस रुपये अस्सी पैसे का लेवल, उसी के आसपास से तीसरी दफ़ा भी स्टॉक ने रिजेक्शन फेस किया है। लेकिन इस गिरावट के साथ पॉजिटिव बात यह रही है दोस्तों कि आपने इस सपोर्ट को जहां से इससे पहले सपोर्ट लेके नौ रुपये चालीस पैसे, नौ रुपये पचास पैसे का जो लेवल है जहां से सपोर्ट लेके अपसाइड दिखाए थे, उसको नीचे की ओर ब्रेकडाउन नहीं किया। इसी के ऊपर अगर स्टॉक सस्टेन होता है, नौ रुपये चालीस पैसे का जो लेवल है इसके ऊपर ही सस्टेन होता है, तो एक पॉजिटिव बात रहेगी हमारे लिए, फिर यहाँ से रिकवरी के चांस बनेंगे। क्योंकि अपना सपोर्ट लेवल ब्रेकडाउन नहीं करता और इसके ऊपर सस्टेन होता है तो वैसे कंडीशन में फिर बाउंस बैक के चांस बनते हैं। लेकिन अगर इस सपोर्ट को ब्रेकडाउन कर गया गिरावट के साथ, तो वैसे कंडीशन में इससे पहले जहां से सपोर्ट लिया था नौ रुपये का लेवल और सबसे आखिरी सपोर्ट की बात करें नौ रुपये का लेवल भी ब्रेकडाउन कर जाता है और सबसे आखिरी सपोर्ट की बात करें तो आठ रुपये का लेवल रहेगा। अब देख सकते हो स्टॉक कुछ दिनों से इस रेंज में ट्रेड कर रहा है, जंप देखने के लिए मिल रहा है लेकिन जंप पर ब्रेकआउट नहीं कर पा रहा है स्टॉक। जंप पर ब्रेकआउट होना इंपॉर्टेंट है। अगर दस रुपये अस्सी पैसे ग्यारह रुपये के लेवल को ब्रेकआउट कर जाता है स्टॉक तो वैसा कंडीशन में फिर अपसाइड में अच्छा मोमेंटम देखने के लिए मिल सकता था। तो यहाँ से आप अगर जंप आता है स्टॉक में तो ये जो लेवल है जहाँ से करेक्शन दिखा है दस रुपये बीस पैसे दस रुपये तीस पैसे का लेवल इमीडिएट टारगेट है। इस लेवल को ब्रेकआउट कर जाता है तो अगेन मेजर रेजिस्टेंस फेस करेगा दस रुपये अस्सी पैसे ग्यारह रुपये का लेवल, जो कि तगड़ा रेजिस्टेंस है। इस लेवल का ब्रेकआउट इंपॉर्टेंट है। अगर ब्रेकआउट कर गया इस लेवल को ग्यारह रुपये के लेवल को तो नेक्स्ट रेजिस्टेंस फेस करेगा बारह रुपये के पास और बारह रुपये के ब्रेकआउट के बाद फिर पंद्रह रुपये तक के भी टारगेट हमको स्टॉक में देखने के लिए मिल सकते हैं। वीडियो education purpose के लिए हम कोई बाय सेल या होल्ड की सलाह नहीं दे। अगर आप डीमैट अकाउंट ओपन करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक से कर सकते हो।